केंदु सरकार के माई गौवन्मेंट डॉट इन के दो साल पूरे होने का जश्चन टाउन हॉल में हो रहा है इंद्रा गान भी इंदो स्टेडियम में आज सुभा से ही आईडियाज रखर चर्चाओं सुझावों और बातीत के दौच चालू है सरकार की फ्लैक्शिप योजनाओं के असर और कसर पर खुल कर बातो रही है साम को टाउन हॉल नामक सत्र में कज़ान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद माय गाउं वेब पोडल पर अपने सुझाव सिकायत और चितनिया करने वालों से मन की बात की तर्च पर सीरी बाचीत करेंगे यानि मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्मेंट के लिए दो साल पहले शुरू हुए सफर में नियू के पथर पर फहर कर सरकार और जनका देख रही है कि सफर कैसा रहा इसे मोधी सरकार की पेजर जन से भी जादा फ्लाक्सित योजनाओं के गुंदोश पर चचचा हो रही है देख भर से आए दो हजार लोगों के साथ विभिन्न मंत्रालों के सचीव और मंदरी दिन भर चचचाएं कर रही है दिल्ल की एक अदालत में चैट बाँट्स मामले में शराव वपारी विजय मालिया के खिलाव ग्याज़ जमानगी उपरम जारिक्या है कोञ़ में करतार से कहा है कि वो मालिया की भारत वापसी के लिए दबाव बनाई दिल्ली की पत्याला हाउस कोट में मालिया को चार नवेंबर को अदालत में पेश होने का पर्मान भी सुनाया है अदालत में विदेश मंत्राले से कहा है कि वो लंड़न में रहे रहे मालिया को वारिंद भेजे विधायकों ने दिल्ली विधान सभा स्पीकर को चित्त की लिखकर उनसे सुरक्षा मांगी है। विधायकों ने कहा है जिस तरह का दिल्ली का माहौल है। उसे देखके हुए उनिक ख़परा है। इसलिए उन्होंने दिली विधान सभा तुष्पी कर राम लिवास गोयल से मदद मागी है विधायकोंने कहा है उनके कारले में CCTV कैमरे लगाए ज़ाये जिसे कारले में होने वाली कति युदियों को कैमरे में केर किया जा सके लगातार शुकायतों के आ रहे मामलों से विधाय के जबात को लेकर चिंदित है कि तमाम लोग उनसे मिलने आते हैं कोई कुछ आरूप लगा सकता है जिसको लेकर विधान सवास अखिवाले कमधीता से विचाथा रहा है जम्म कश्मीर के पूर्व मुख्य मंतरी उमर अब्दल्ला ने घाती में हालात पारतभान मंतरी नवींद्र मोडी की चुक्ति को लेकर सवाल उठाया है और उसे दिल तोडने वाली और चिंदा जनक करा दिया है उमर ने कल देजा अप्स्टिटर पर लिखा दिल तोडने वाली और चिंदा जनक केंदर यहां संकत को लेकर कब जागीगा वो कल हिंसर प्रदर्शनों के बाद सुरक्षा बलो की कारवाई में तीन लोगों के मारे जाने पार पतिक्रिया दे रहे थे विपक्षी नाशनी कॉंट्रेंस के कारिकारी अध्यक्ष ने कल घाती में सुधा सम्मंदी केंदर के दावे को लेकर मिशान असादा था उमन ने लिखा एक और गुर्धागे पूल मौत आज अंगिनित लोग भायल हों और केंदर माननिया उचस्तम नेयाले को बताता है कि चीज़े सुधर रही कैं सुप्रीम कोर्ट राश्चे राजधानी को राज्ये घोशित करने की मांग से जुड़े दिल्ली सरकार के दीवानी मुकदमे और उपराजय पाल को दिल्ली का प्रशास्टिनिक प्रमुक खेराने वाले हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ आप सरकार की अपील की एक साथ आप सरकार का अनुच्छेद 131 के तहट दिवानी मुकदमा जब सिन्वाई के लिए आया तो पीछ ने कहा कि आप सरकार को मुल दिवानी मुकदमे को आगे बढ़ाने के बजाए दिल्ली उचनियाले के फैसले को चिनौती देने वाली एक यासी का दायर करने चाहिए दिली की ही तरहा पुदुचेरी में भी उपरा जिपाल और सरकार के बीच खटपट शुरू हो गई है यहां की उपरा जिपाल किरन बेदी और मुक्यमंत्री भी नारायन स्वामी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है दरसल ताजा लडाई एक वाट्सेप ग्रूप के बढ़ने के बाद शुरू है यह वाट्सेप ग्रूप किरन बेदी ने बनाया है इस ग्रूप में उन्होंने कई सरकारी अधिकारीों को तो शामिल किया लेकिन मुख्य मंतरियों और उनके काबिनेट मिनिस्टर्स को गर किनार कर दिया यह बाद नारायन स्वामी को पसर नहीं आ रही इसके बाद नारायन स्वामी ने सभी सरकारी अधिकारियों को चेताया है कि वे सोशल मीडिया पर मिल रहे और उसकी जगा उनकी बात को फॉलो करें नारायन स्वामी ने इस मुद्धे पर बात शीथ करते हुए कहा कि दिल्ली के उलत उनके राज्य में मुख्य मंतरी को ज्यादा शक्ती मिली हुई है शिफसेना ने माहर्ट राज्दी को लेकर महराश्ट्य के मुख्य मंतरी देविद मिसर नविस को आड़े हातों लेते हुए कहा कि उन्हें दुरगटना स्थलों के हवाई दौरों को रोखना चाहिए और उसने पालक मंतरियों खुराज्य के भीतर दिमान से उडान भनने से रोखने की मांगी ताकि मंतरी महराश्ट्य की सड़को एवं कूलों की हालत समझ सके शिफसेना ने ये भी कहा कि सरकार का महतव कांशी लेकिन महराश्ट्य तारिकरम अच्छी गुनवत्ता वाली सरको एवं कूलों के निर्मान के साथ शुरू होना चाहिए जिनके अभाव में कोई भी अन्यदेश यहां निरेश करने का इच्छुप नहीं होगा उसने कहा एक दूसरे पर दोशा रोपन करने और माहाश राज़ी पर केवल बैट के करने के भज़ाए इस पैसले पर गंगीर विचार के जाने की आवशक्ता है भारत की महिला तीरंदाजी टीम ने 31 वे ओलंपिक खेलों के फ्री कौर्टर फाइनल में जगा बना ली है भारत्य टीम में दिपिका कुमारी, लेश्राम, बंबालिय देवी और लश्मी रानी माजी शामिल है दिपिका ने कुल 640 अंक हासिल किये जबकि बंबालिय ने 638 और लक्ष्मी ने 614 अंक जटाए भारत ने कुल 1982 अंक प्राप किये विक्तिगा तोर पर 64 तिरंदाजों के बीच दिपिका 20 वे स्थान पर रही जबकि बंबालिय ने 24 व और लक्ष्मी ने 47 स्थान हासिल किया दिपिका और बंबालिय विक्तिगत रैंकिंग के अधार पर अंते 32 दोर में पहुँच गए लेकिन लक्ष्मी ये मौकाश चूप गए दक्षिन कोरिया की तीरंदाजों ने 63 स्थान हासिल किये रुपसकर पर भी कोरिया इतीरंदाजों ने बाजिमारी दिल्ली महिना आयोग की अध्यक स्वाती मालिवाल की मुश्किलित फिर बढ़ सकती है आदि में रेट हुडिता का नाम उचागर करने पर स्वाती मालिवाल के खिलाफ दिली को लिस्त ने FIA डर्ज कूँ की अब स्वाती मालिवाल के खिलाफ ACB में श्विकाय दर्ज की है। दरसल दिल्ली के पूर्व मुख्य सचीप उमेश शहिगल ने दिल्ली महीना आयोग की अध्यक्ष स्वाती मालिवाल परपद के दुर्पयोग का आरोप लगाते हुए उनके खिलाफ ACB में श्विकाय दर्ज लगाया था कि मालिवाल ने एक नीजी क्लब को कारण बताओ नूप ज़ारिकार पाद का दिरूपे उखिया जैपुल कॉंग्रेस ने राजस्थान में गायों के मणने और खराब स्थिती के लिए बीजे की सरकार को जिमदा सहराया है जुला कमिटी ने गायों की रक्षा के लिए सनिवार को पहले एक महा आर्थी और इसके बाद वो रक्षा पद्यात्रा आयोजित किया है इसका नेतितवर जुला अध्याक स्प्रताब सिंग खच्रियावास नगेत अपाउं करेंगे बताद चले की हिंगो निया गोजातिया परशूप उनवास गेंदर में बीते कुस दिनों में कई गायों की मात हो चुछी है इससे देखते हुए जुला कमिटी में बिमार गायों के वचाफ के लिए धियान चलाने की नामती है जैपूर कांग्रेस अध्यक पताब सिंग खच्रियावास ने कहा कि हिंगो निया गोजाला में हर बिमते करो गायों की मात हो रही है जिसे कांग्रेस आहट है और इसके विरोध में गोरफ्षा यात्रा निकाली जाएंगी है जेडियो नेदा श्रद यादव ने देश में बेरोजगारी बढ़ने की तुलना कावडियों की भीर से करके जिवाद खड़ा कर गिया है दरसल्कानपूर में जेडियू की रेली के लिए पहुंचे शरद यादव ने कहा कि देश में बेरोज़दारी बड़ी है जिसका उधारन कावडियों की बड़ती धीर से साफसाफ देखा जा सकता है शरद यादव ने ये बयान घाटमफूर में जेडियू की जन सभा से पहले सरकित हाउस में दिया शरद ने कहा कि कावडियों की धीर देखकर अंदाज़ा लगा जा सकता है कि देश में कितनी बेरोज़दारी है इनके पास काम होता तो ये सड़ को बन नहीं दिखते उत्रदेश में चनावी गठवंदन पर सरद निता कि उनकी समाजवावी पाठी या किसी और पाठी किसी के साथ गठवंदन नहीं करेगी तपाको बिहार ने परक्ष चुके हैं इसलिए किसी सूरत में उसके साथ गठवंदन नहीं होगा अभी अभी ये जो कोई ट्यवार होता है इसमें ये कावरी बड़े पहमाने ने कलते हैं सावन वाल याने हालाद जो है वो सडकों जो है वो सावन के त्यवार में जो पानी ढालने वाले हैं सबसे बड़ा नजारा बेकारी बेरोजारी का वहाँ देख सकते हैं बड़ी भीड बढ़ रही है कामरी है वो इतनी बड़ी भीड है होती है यह दिमोलों को काम होता था वैश्णो देवी मंदर के पास लैंसलाइड के दौरान चतान गिनने से चार लोगों की मौत हो गई वही साथ लोग जखनी होई है मरने वालों में एक बच्चा और एक महीना सामिल है फुलिस ने बताया कि यह घटना अर्द कुमारी मंदर के पास हुई जिसमें एक शक्स की मौत मौके पर की मौत हो गई है बही जाथर सध्धालू मारेश्णो के दर्सन के लिए गुफा की और बढ़े थे अमेरिका में प्रेजिदेंचिल इलेक्शन के लिए कैम्पेइनिंग का दौर जारी है डेमोकर्टिक पार्टी के रहरी क्लिंचन और उनके उपोनेंट्स रिपॉब्लिकिन डॉनल्ड ट्रम्प वोटर्स को लुभानी की कोई कसर बाकी में हुचो रहे कैम्पेइनिंग के इसी दौर में एक स्पीश के दौरान हिलेरी क्लिंचन अपने अपोनेंट्स डॉनल्ड ट्रम्प को हस्बेंट बता बैठी आला की वो हस्बेंट्स अब नहीं बोल पाई और खुद को फॉरन संभालते हुए कहा मेरे अपोनेंट्स इसी बारे में बात करने हैं इसके बाद उन्होंने काफी संभालतर आगे की बात कहीं और होने अपनी ओट्सम की कॉलिसीज ने अंतर को लेकर रिपोर्ट्स को जानकारी देए बता देगी हिलैरी के पती का नाम बिल क्लिंचन है बिल खुद दो बार यूएस प्रेजिडेंट्स रहे चुके है